Hello friends, this is Panjwani again. Friends, आज मैं आपको पाइथन जेंगो पे बने हुए एक प्रोजेक्ट का डेमो दूंगा एंड इस प्रोजेक्ट का जो सोर्स कोड है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगा। जो डाउनलोड का लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एंड कौन-कौन से सॉफ्टवेयर आपको रिक्वायर्ड रहेंगे इसको रन करने के लिए, तो सॉफ्टवेयर आपको चाहिए पाइथन इंटरप्रीटर एंड जेंगो, उसके अलावा पाईचार्म। तो इन सॉफ्टवेयर्स को कैसे इंस्टॉल करना है इनके वीडियोस भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे एंड जहाँ से आप प्रोजेक्ट को डाउनलोड करेंगे वहाँ पे भी मैं इनका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा कैसे इन सॉफ्टवेयर्स को इंस्टॉल करना है। ओके, तो पहले हम इसका पूरा वर्किंग देख लेते हैं प्रोजेक्ट का। तो ये मैंने फ्रंट पेज ओपन कर दिया है, ये सबसे पहला पेज है एंड उसके बाद this is about us page, this is user registration page and this is user login page. Okay, तो पहले मैं आपको एक नया यूज़र रजिस्टर करके दिखाता हूँ। तो यहाँ से मैंने नाम दे दिया एंड लास्ट नेम दिया, ईमेल आईडी दिया, पासवर्ड दे दिया एंड उसके बाद आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद आपको अबाउट में कुछ इन्फॉर्मेशन आपकी देनी हो तो वो दे सकते हैं। सपोज़ मैंने लिखा I am a software developer, submit कर दिया तो आपका ये रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है एंड उसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो इस प्रोजेक्ट में जो यूज़र है वो रजिस्ट्रेशन करेगा, देन आफ्टर लॉगिन करेगा, उसके बाद यहाँ पे वो अपने नोट्स को मेंटेन करके रख सकता है। नोट्स मतलब अगर उसको कुछ इन्फॉर्मेशन सेव करके रखना है, ठीक है, कुछ भी उसको ध्यान में रखना है या कुछ अभी ध्यान में आया इन फ्यूचर के लिए वो नोट करके रखना चाहता है, जैसे आप डायरी में नोट करते हैं कुछ उसी तरीके से। ठीक है, तो अभी इसने कोई भी यहाँ पे नोट्स नहीं डाले हैं तो यहाँ पे ये जीरो आ रहा है। अब यहाँ पे हम एड नोट्स में जाके नोट्स को ऐड कर सकते हैं। व्यू नोट्स में जो भी हमने नोट्स लिखे होंगे, नोट्स पोस्ट किए होंगे, वो हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो अभी यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है क्योंकि इस पार्टिकुलर यूज़र जिसने लॉगिन किया है उसने अभी कोई नोट्स यहाँ पे अपलोड नहीं किए हैं। ठीक है, अपलोड या फिर पोस्ट नहीं किए हैं ऐसा हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ टाइटल दे देते हैं, जैसे मैंने लिखा हाउ टू रन, या फिर मैंने लिखा कमांड फॉर Command to run Django server. ठीक है, मुझे याद रखना है कि जेंगो सर्वर स्टार्ट करने के लिए क्या कमांड होती है, तो मैंने कहीं से स्टडी किया एंड इन फ्यूचर में याद रखना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया command to run Django server. तो मैंने यहाँ पे लिखा जो भी मुझे पता होगा उसके बारे में वो मैंने यहाँ पे लिख दिया कि Python manage dot P Y run server, ये कमांड होती है। एंड ये लिख के मैंने सबमिट कर दिया, तो हमारा ये जो नोट्स है वो ऐड हो गया। एंड डैशबोर्ड पे हम देख सकते हैं यहाँ पे वन आ गया, व्यू नोट्स में हम देख सकते हैं हमारा ये टाइटल आ गया एंड कब मैंने इसको पोस्ट किया था, एंड एडिट पे जाके मैं इसका डिस्क्रिप्शन भी देख सकता हूँ। ठीक है, तो ऐसी ही कोई भी चीज़ आपको ध्यान में आती है, कोई भी आप जैसे डायरी में नोट्स बना देते हो कुछ याद रखने के लिए, तो वो आप यहाँ पे कर सकते हो। एक यूज़र मल्टीपल नोट्स डाल सकता है, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया लास्ट सैलरी डेट। ठीक है, मुझे याद रखना है कि जो लास्ट सैलरी डेट था वो क्या था, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया twelve March twenty twenty two, submit कर दिया, तो ये भी मेरा डेटाबेस में स्टोर हो गया। तो ये दो नोट्स मैंने पोस्ट कर दिए हैं। मैं किसी को भी जाके एडिट में जाके उसका डिस्क्रिप्शन देख सकता हूँ। किसी को मुझे अगर डिलीट करना है तो मैं यहाँ से डिलीट भी कर सकता हूँ। ठीक है, सपोज़ ये लास्ट वाला मुझे नहीं चाहिए, इसको मैंने डिलीट कर दिया, ओके किया तो ये डिलीट हो गया। ओके, इसी तरह मैं और भी ऐड कर सकता हूँ एंड दूसरे जो यूज़र हैं वो रजिस्ट्रेशन करके अपने नोट्स ऐड कर सकते हैं एंड जिसने लॉगिन किया है वो उस, उसको उसी का डेटा डिस्प्ले होता है। तो ये भी हमने यहाँ पे सेशन वगैरह को भी मेंटेन किया हुआ है कि पार्टिकुलर यूज़र को उसी का डेटा डिस्प्ले हो। चेंज पासवर्ड में यहाँ पे हम पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, यहाँ से हम लॉग आउट कर सकते हैं। ठीक है, और भी मैं और भी मैंने यूज़र्स बनाए हुए हैं उनसे भी मैं लॉगिन कर सकता हूँ। जैसे मैंने किसी दूसरे यूज़र से जो पहले मैंने क्रिएट किया था, एक बार अकाउंट बना लेते हैं तो आपको फिर उस यूज़र के लिए एक ही बार अकाउंट बनाना है, एक पार्टिकुलर यूज़र के लिए, वो बार बार फिर उस ईमेल आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर सकता है। ईमेल आईडी पासवर्ड सही होगा तो आपका लॉगिन सक्सेसफुल हो जाएगा। ओके, एंड यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल को देख सकते हो, आपका नाम आ जाएगा, यहाँ पे आपने जो अबाउट में दिया था वो आ जाएगा एंड यहाँ पे आपकी पूरी प्रोफाइल डिस्प्ले होगी। एडिट करना है तो आप यहाँ पे जाके उसको एडिट भी कर सकते हो। सपोज़ मैंने यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर चेंज कर दिया, लास्ट में डबल फाइव कर दिया, सेव कर दिया, तो मैं प्रोफाइल भी अपडेट कर सकता हूँ। ओके, आप देखो यहाँ पे प्रोफाइल भी अपडेट हो चुकी है। एंड यहाँ पे भी ऑप्शंस दिए हैं, आप यहाँ पे ही प्रोफाइल में जा सकते हैं, अकाउंट सेटिंग मतलब चेंज पासवर्ड में जा सकते हैं और लॉग आउट कर सकते हैं। And this is static page, ये एक स्टैटिक पेज मैंने डाल दिया है अबाउट का।
एंड उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज़ यहाँ पे हमने यूज़ की हैं फ्रंट एंड बैक एंड में। तो फ्रेंड्स ये तीन सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करने हैं, पाइथन, जेंगो एंड पाईचार्म। पाईचार्म की जगह आप चाहें तो वी एस कोड का भी यूज़ कर सकते हैं। प्रोजेक्ट को कैसे रन करना है उसका भी वीडियो जब आप डाउनलोड के डिस्क्रिप-, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, कैसे इन तीनों को इंस्टॉल करना है। अगर आपको नहीं पता है तो आप देख सकते हैं वीडियोस में जाके। एंड कैसे रन करना है प्रोजेक्ट को उसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा। ओके, तो फ्रंट एंड में हमने जो है H T M L, C S S, Bootstrap and JavaScript का यूज़ किया है डिज़ाइनिंग के लिए। बैक एंड में हमने डेटाबेस हमारा एसक्यूलाइट है, आप चाहें तो इसको माई के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। एंड पाइथन हमारा लॉजिकल जो भी हमने कोड किया है वो पाइथन का यूज़ करके किया है। सो, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। एंड अगर आपको ये सोर्स कोड पसंद आया है, आपने सक्सेसफुली रन कर लिया है, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.